बॉलीवुड का हैंडसम हंक स्टार जिसने कैरियर की शुरुआत बतौर विलेन बनकर की, कैरियर के पीक पर इंडस्ट्री को अलविदा भी कह दिया, लेकिन जब कमबैक किया तो इमेज बदलकर राज किया। हालाँकि उनके पिता कभी नहीं चाहते थे कि वो एक्टर बने, लेकिन उन्होंने पिता से बगावत कर फिल्मों की ओर रखा रुख और अपने किरदारों से अपना नाम रोशन किया। नेगेटिव एक्शन और रोमांटिक रोल निभाने वाले वो दिग्गज अभिनेता विनोद खन्ना थे, जिन्हें सुनील दत्त ने साल उन्नीस सौ अड़सठ में आई फिल्म मन का मीत से बतौर विलन लॉन्च किया था। इस फिल्म में विनोद खन्ना लीड हीरो न होने के बाद भी अपनी पहचान बनाने में कामयाब हुए थे। अपने करियर की शुरुआत में उन्होंने कई फिल्मों में नेगेटिव रोल निभाकर वाहवाही लूटी। विनोद खन्ना ने इस फिल्म के बाद धर्मेंद्र की सुपरहिट फिल्म मेरा गाँव मेरा देश, जो कि साल उन्नीस सौ इकहत्तर में आई थी, इस फिल्म में भयंकर डाकू का किरदार निभाया था। ये फिल्म उस दौर की बड़ी हिट साबित हुई थी। यहीं से उनके विलन बनने का सफ़र शुरू हुआ और कई फिल्मों में वो बतौर विलन ही नजर आने लगे। इस फिल्म ने बॉक्स ऑफिस पर ज़बरदस्त प्रदर्शन किया था। एक्टिंग की दुनिया में ऐसी ज़बरदस्त धाक जमाने वाले विनोद खन्ना के पिता बिल्कुल नहीं चाहते थे कि वो फिल्मी दुनिया में आए। उनके पिता एक बिजनेसमैन थे, लेकिन जब विनोद ने बताया कि वो एक्टर बनने का सपना देख रहे हैं तो उनके पिता ने उनकी जमकर फटकार लगाई थी। इतना ही नहीं, गुस्से में आकर उन्होंने विनोद खन्ना पर पिस्तौल भी तान दी थी। ये खुलासा खुद विनोद खन्ना ने अपने एक पुराने इंटरव्यू में किया था। सत्तर का दशक आते आते तो विनोद खन्ना की गिनती इंडस्ट्री के बड़े सुपरस्टार में होने लगी थी। उस दौर की तकरीबन हर फिल्म में विनोद खन्ना का होना जैसा ज़रूरी हो गया था। उन्होंने कई मल्टी स्टारर फिल्में भी काम किया, लेकिन अस्सी के दशक तक वो एक्शन हीरो के तौर पर पहचाने जाने लगे थे। कई फिल्मों में उनके एक्शन अवतार को खूब पसंद किया गया था। लेकिन साल उन्नीस सौ नवासी में आई यश चोपड़ा की सुपरहिट फिल्म चांदनी में ललित का किरदार निभाकर तो रातों रात उनकी पूरी इमेज ही बदल गई थी। दरअसल इस फिल्म में विनोद खन्ना वाले किरदार को निभाने का कोई तैयार नहीं हो रहा था, क्योंकि वो साइड रोल था। उस वक्त तक विनोद खन्ना को इमेज एक्शन हीरो के तौर पर थी, लेकिन इस फिल्म के बाद रातों रात उनकी पूरी इमेज बदल गई और रोमांटिक रोल के लिए जाने जाने लगे। आपको बता दें कि अपने करियर में विनोद खन्ना ने उन्नीस सौ अड़सठ से 2013 तक तकरीबन 150 फिल्मों में काम किया। अपने हर किरदार से उन्होंने दर्शकों का दिल जीत लिया, लेकिन ज़्यादातर उन्हें आज भी खलनायक बनकर निभाए किरदारों के लिए याद किया जाता है। उनके नेगेटिव किरदारों को लोग आज भी भूल नहीं पाए हैं।